हेलो बच्चों, आज के video में हम चर्चा करेंगे class 10th की english book और उसका lesson 5th, जिसका नाम है the Sneeze. जी हाँ बच्चों, तो आज हम class 10th के लेसन की रीडिंग करेंगे और उसको समझेंगे। बच्चों, इससे पहले वाले video में हमने 1 से लेकर 4 तक के सारे lessons with question answers complete कर लिए हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने उन वीडियोस पर जाकर उनको देखा होगा, समझा होगा और अपनी कॉपी में नोट किया होगा। यदि आपने नहीं किया है तो आप उन वीडियोस पर जाकर अपने प्रीवियस लेसन्स को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और अपनी कॉपी में नोट भी कर सकते हैं। तो बच्चों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा न्यू लेसन जिसका नाम है the Sneeze. और Sneeze, जैसे कि आपको यहाँ पे ये वर्ड दिखाई दे रहा है Sneeze, तो Sneeze का मतलब होता है अच्छू। जी हाँ, तो आप इससे समझ गए होंगे कि Sneeze का मतलब होता है छींकना। जी हाँ, तो अब आगे बढ़ते हैं कि इस लेसन जिसका नाम है the Sneeze यानी कि छींकना, अब इस छींकने वाले लेसन में हमें ऐसा क्या बताया जा रहा है जिस वजह से इसका नाम रखा गया Sneeze. तो इसे समझने के लिए हमें रीड करनी पड़ेगी अपनी पूरी स्टोरी। तो चलिए बच्चों, रीड करते हैं और समझते हैं कि आखिर इस स्टोरी में जिसका नाम है the Sneeze, इसमें क्या बताया गया है। तो अब इसे रीड करते हैं। One morning, one beautiful evening, Ivan Tcherviakoff, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. यानी कि एक बहुत ही सुंदर शाम की बात है, बहुत ही सुंदर शाम थी और जो इवान Tcherviakoff नाम का एक व्यक्ति जिसका नाम है इवान Tcherviakoff। जी हाँ बच्चों, ये नाम आपको बहुत अच्छे से रिमेंबर कर लेना है। You have to learn this name very heartily and very carefully, क्योंकि ये नाम जो है बार बार रिपीट होगा तो आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि ये नाम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड टाइप का है, थोड़ी स्पेलिंग डिफिकल्ट है, बच्चों को लिखने में प्रॉब्लम हो सकती है, बट नो डाउट यदि आप उसे 1 से 2 टाइम्स, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स रीड करेंगे तो you will got the spelling and its name and its pronunciation also. एक ब्यूट बहुत ही सुंदर शाम की बात है। Ivan Tcherviakoff, a minor officer, was sitting in the opera house and watching a famous opera. मतलब कि इवान Tcherviakoff नाम का व्यक्ति जो एक छोटा सा अधिकारी था, वह बैठा हुआ था, was sitting in the opera house, यानी कि जो नाटक गृह होते हैं जहाँ पर नाटक किए, रोल प्ले किए जाते हैं, वे वहाँ पर बैठा हुआ था और वॉचिंग यानी कि वह देख रहा था। क्या देख रहा था? एक फेमस यानी कि प्रसिद्ध ओपेरा को, जो नाटक करते हैं, जो नाट-, नाटिकाएं होती हैं, उनको वह देख रहा था। फेमस ओपेरा को वह देख रहा था।
As he sat there he felt extremely relaxed and happy. जैसे कि वह वहाँ बैठा हुआ था, he felt extremely relaxed, यानी कि एकदम सुकून एहसास कर रहा था, एकदम बहुत ही प्रसन्न था, बहुत ही एकदम सुकून और इत्मीनान से बैठा हुआ था। और कहाँ बैठा हुआ था? ओपेरा हाउस में बैठा हुआ था। क्या कर रहा था? फेमस ओपेरा को देख रहा था। कौन देख रहा था? इवान Tcherviakoff नाम का व्यक्ति देख रहा था। वो कौन था? वो एक माइनर ऑफिसर था। जब वो देखता रहता है, but suddenly his face grew wrinkled, अचानक उसका जो फेस होता है उसमें एकदम से झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। His eyes rolled, और उसकी आंखें गोल गोल घूमने लगती हैं। And he held his breath, और वह अपनी सांस को लेते हुए he took off his glasses, यानी कि वह took off his glasses, took off मतलब होता है उतारना। उसने क्या उतारा? अपने ग्लासेस को। ग्लासेस मतलब जो गॉगल्स उसने पहना हुआ था उसने उसको उतारा। Took off his goggle, uh, glasses, bent forward, यानी थोड़ा सा आगे की साइड वो झुका, एंड आचू ही Sneezed, और उसने ऐसे करके एक जोर से Sneezed यानी कि उसने छींका। तो ये इसमें क्या हुआ कि एक माइनर ऑफिसर जिसका नाम है इवान सर्व्या, इवान Tcherviakoff, वह एक सुंदर शाम को opera house में फेमस ओपेरा को देख रहा था। अचानक उसकी चेहरे पे व्रिंकल आती है, उसकी आईज रोल्ड हो जाती हैं और वह एकदम से गहरी सांस को लेकर अपने चश्मे को निकालता है और आगे झुकते ही साथ वह छींक देता है। जब वह छींकता है तो आगे देखते हैं कि क्या होता है। Now sneezing is not prohibited to anyone. अब छींकना तो किसी के लिए प्रतिबंधित है नहीं, प्रोहिबिटेड है नहीं कि वो प्रतिबंधित है कि हम यहाँ नहीं छींक सकते या किसी अन्य जगह पर नहीं छींक सकते या छींकने के लिए कोई पर्टिकुलर स्थान बनाया गया है। ये प्रोहिबिटेड नहीं है किसी के लिए भी। पीजेंट्स Sneeze यानी कि किसान होते हैं वो भी छींकते हैं। The and chiefs of police sneeze यानी कि जो पुलिस के जो अधिकारीगण होते हैं, मुखिया होते हैं, वो भी छींकते हैं। इवन द पॉलिटिशियन Sneeze यानी कि जो राजनीतिज्ञ होते हैं वो भी छींकते हैं। एवरीवन Sneeze, हर कोई छींकता है। Naturally Tcherviakoff did not feel embarrassed at what he had done. और वा-, वास्तविक में उसे किसी भी प्रकार की इंसल्टिंग यानी कि अपने अंदर थोड़ा सा भी उसे अपमान नहीं लगा कि उसने क्या किया। उसे लगा ये तो एक नेचुरल प्रोसेस है, कभी भी हम किसी भी स्थान पर अगर हमें छींक आ जाएगी तो हम छींक देते हैं, उसके लिए हम सोचते नहीं कि हमें इस स्थान पर नहीं छींकना था। तो उसने इस चीज़ को बिल्कुल नेचुरल यानी स्वाभाविक लिया। He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. वह अपने नाक को थोड़ा सा पोंछते हुए, विप्ड करते हुए, किससे विप्ड किया उसने? अपने जो रुमाल है उसे निकाला, उसको उसने अपने नाक को थोड़ा सा साफ किया, विप्ड किया। And glanced about him politely, और उसकी तरफ अपनी नज़र को फेरा।
आगे की side him politely to make, बड़ी ही विनम्रता से, टू मेक श्योर, और ये उसने जानने का प्रयास किया कि that he had not disturbed anyone, कि उसने अपनी छींकने से किसी एनीवन यानी किसी अन्य व्यक्ति को अपनी छींक से परेशान तो नहीं कर दिया, या मेरी छींकने से किसी अन्य को कोई परेशानी तो नहीं हुई। Just he want to confirm, वो कंफर्म करना चाहता था। तो वो यहाँ वहाँ देखता है विनम्रता से, यहाँ वहाँ अपनी नज़रों को फैलाता है। And then he felt deeply ashamed, और उसे बहुत ही गहरा, गहराई से बहुत ही ज़्यादा उसे जो है शर्म का एहसास होता है। He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully whipping his bald spot and the back of his neck with his glove and muttering something. यानी कि वही देखता है, जब वो यहाँ वहाँ देखता है कि उसने किसी को परेशान तो नहीं किया, तब वह देखता है कि एक बूढ़ा इंसान, ओल्ड मैन, जो उसके जस्ट फ्रंट यानी कि सामने वाले सीट पर बैठा हुआ था, एंड ही वॉज पेनफुली यानी कि थोड़ी दुविधा से वे क्या कर रहा था, विपिंग हिज बाल्ड स्पॉट यानी कि अपना जो सर होता है, सर का जो एक फ्लैट एरिया होता है यानी कि गंजापन जिसे हम कहते हैं, उस एरिया को, उस जगह को वो विपिंग यानी कि पोंछ रहा था। And the back of his neck, और अपने जो गर्दन होती पीछे वाली उसे वो साफ कर रहा था विथ हिज ग्लव यानी कि अपने ग्लव से, ग्लव जो उसने दस्ताने पहन रखे थे उससे, एंड मटरिंग समथिंग, और कुछ कुछ वो बड़बड़ा भी रहा था, उसके लिपसिंग हो रहे थे, ऐसा लग रहा था कि वो कुछ बड़बड़ा रहा है, छोटे छोटे धीरे धीरे शब्दों में वो कुछ बड़बड़ा रहा था। He was Tcherviakoff recognized General Brizjaloff of the Department of Highways. यानी कि Tcherviakoff ने उसे पहचान लिया, रिकॉग्नाइज्ड कर लिया कि जो वह व्यक्ति था वो जनरल Brizjaloff था, यानी कि जिस पर उसने छींक दिया था वो जनरल Brizjaloff था। और जनरल Brizjaloff कहाँ का था? हाईवेज यानी कि राजमार्ग विभाग का वह व्यक्ति था जिसे इवान Tcherviakoff ने पहचान लिया था और जिसका नाम था जनरल Brizjaloff। और वह क्या कर रहा था? वो जस्ट उसी के आगे बैठा हुआ था। और इवान Tcherviakoff ने पाया कि वह अपने हैंकरचीफ निकाल कर अपने ऊपर गंजे सर को वह साफ कर रहा था और अपने जो पीछे गर्दन गला होता है उसको वह साफ कर रहा था अपने ग्लव से और कुछ बड़बड़ा रहा था। ये इवान Tcherviakoff ने पाया और उसे बहुत ज़्यादा डीपली यानी कि बहुत ज़्यादा उसे शर्म का एहसास हुआ।
I sneezed on him, thought Tcherviakoff. Tcherviakoff ऐसा सोचते हैं कि अरे मैंने इन पर क्या कर दिया, छींक दिया। He is not my chief But still it is awkward, I must apologise. यानी कि यह मेरे मुखिया तो है नहीं, ये कोई मेरा प्रधान तो है नहीं, पर फिर भी मैंने ये बहुत ही भद्दा है कि मैंने इन पर छींक दिया, ये गलत है। ऐसा विचार जब उसके मन में आया तो उसने ये सोचा कि भाई मुझे तो इनसे आई मस्ट अपोलोजाइज का मतलब है कि भाई मुझे तो इनसे हर हाल में क्षमा मांगनी ही चाहिए, क्योंकि ये गलत है कि मैंने इन पर क्या कर दिया, छींक दिया। Tcherviakoff cleared his throat, throat मतलब होता है गला, उसने अपने गले को थोड़ा सा साफ किया, ऐसे <clears throat> किया। उसके बाद शिफ्टेड हिमसेल्फ, और आगे अपने आप को खिसकाते हुए, फॉरवर्ड यानी कि आगे, and whispered in the general's ear, और जो आगे उसके जनरल Brizjaloff बैठे थे उसके कान पर कुछ फुसफुसा कर धीरे शब्दों में बोला, आई बेग योर पार्डन, यानी कि आप मुझे क्या कर दीजिए, मैं अपनी गलती की क्षमा माँगता हूँ, अपनी गलती की माफी माँगता हूँ। योर एक्सीलेंसी, हे महानुभाव, हे महानुभाव, मैं अपनी गलती की क्षमा माँगता हूँ। Sneezed ऑन यू, कि मैंने आप पर क्या कर दिया, छींक दिया। आई एक्सीडेंटली, एक्सीडेंटली ये मतलब दुर्घटनावश, गलतीवश मैंने आपसे छींक दिया और मैं आपसे माफी माँगता हूँ महानुभाव, मैं आपसे माफी माँगता हूँ। नेवर माइंड, नेवर माइंड, यहाँ पे ये दो बार ये जो वर्ड बोले गए हैं, ये जनरल Brizjaloff ने बोला कि अरे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मतलब कि उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि चलो उसने छींक दिया, परंतु जनरल Brizjaloff कह रहे हैं कि मैंने कोई ध्यान नहीं दिया, कोई बात नहीं, नेवर माइंड, मैंने इसको ध्यान नहीं दिया। For heaven sake excuse me, I I didn't mean to. जन अब यहाँ पे Tcherviakoff बोलते हैं कि फॉर हेवन सेक मतलब भगवान के खातिर आप मुझे क्षमा कर दीजिए। फिर वो बोलते हैं कि मैं, मैंने, मेरा ऐसा कोई भी अर्थ नहीं था, मतलब नहीं था कि मैं आप पर छींकूं। ओ sit down please, let me listen to what is being said. अरे तुम बैठ जाओ, अरे बैठ जाओ, कृपया करके आप बैठ जाओ, मुझे सुनने दो कि क्या कहा जा रहा है, क्योंकि वो इतना ज्यादा इन्वॉल्व थे उस नाटक गृह में बैठ के नाटक नाटिकाओं को देखने के लिए कि वह Tcherviakoff से बोलते हैं कि अरे आप बैठ जाओ और मुझे सुनने दो कि वो क्या डायलॉग या क्या बोल रहे हैं। Tcherviakoff was terribly confused. अब ये बहुत ज्यादा शंका में आ जाते हैं, Tcherviakoff को बहुत ज्यादा भयानक अंदर से कंफ्यूजन होता है कि अब मैं क्या करूँ, और उसका दिमाग पूरा उसी समस्या में भिड़ जाता है। He smiled idiotically and began watching the opera again. वह थोड़ा मूर्खतापूर्वक हंसता है और पुनः वह उसी opera house में जो ओपेरा है उसको देखने में लग जाता है। He looked at the stage, वह स्टेज की तरफ देखता है, but no longer felt happy, लेकिन वह ज्यादा देर तक प्रसन्न नहीं रह पाता। Anxiety was beginning to trouble him, यानी कि जो चिंता थी वो उसको परेशान करना शुरू कर देती है। ड्यूरिंग द नेक्स्ट इंटरवल, जब दूसरा जो अवधि होता है, दूसरा जो इंटरवल रहता है, ब्रेक टाइम होता है, उस इंटरवल में ड्यूरिंग द नेक्स्ट यानी कि दूसरे इंटरवल में ही अप्रोच्ड जनरल Brizjaloff, वह जनरल Brizjaloff के पास पहुँच जाता है। एंड मर्मर्ड, और धीरे धीरे शब्दों में कहता है, I sneezed on your excellency, excuse me, यानी कि मैंने आप पर छींका है महानुभाव, मुझे क्षमा कर दीजिए, मुझे क्षमा कर दीजिए। I sneezed on your excellency, excuse me, मुझे आप क्षमा कर दीजिए।
You see I did not do it too. आपने देखा होगा कि मेरा ये ऐसा करने का, मैंने ऐसा कुछ भी जानबूझ के नहीं किया है, मैं ऐसा कुछ भी करना नहीं चाहता था। Oh, enough of that, I had already forgotten about it and you keep on at some same thing. यानी कि अरे अब बहुत काफ़ी हो गया, हद हो गई। I already, I had already forgotten about it, मैं तो उसका कब का भूल चुका हूँ। And you keep on, and you keep on at the same thing, और आप उसी चीज़ को बार बार दोहरा रहे हो, आप उसी चीज़ को पकड़े हुए जिसको तो मैं भूल चुका हूँ। Said the general impatiently twitching his lower lips, यानी कि वह अपने जो होठ होते हैं, अपने जो लिप्स होते हैं, उसका जो लोअर पार्ट होता है उसको थोड़ा सा अपने दांतों से काटते हुए अधीरता से ऐसा कहता है कि मैं इस बात को कब का भूल चुका हूँ और आप उसी बात को अभी फिर से दोहरा रहे हैं जिस बात को तो मैं भूल चुका हूँ। He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes. यानी कि वह सोचता है, थॉट Tcherviakoff, वह अपने अंदर विचार करता है कि अरे उसने कहा कि मैं तो कब का भूल चुका हूँ, लेकिन तुम उसी बात को अभी तक पकड़े हुए हो, ये बहुत हो चुका, मैं तो भूल चुका हूँ। But there is malice in his eyes, लेकिन उसके आंखों में मुझे दुर्भावना समझ में आ रही थी। दुर्भावना या जलन की भावना दिखना ही english में वर्ड कहा गया है मैलिस। तो there is malice in his eyes, यानी कि उसकी आंखों में मुझे दुर्भावना समझ में आ रही थी, उसे देखने से ऐसा लग रहा था कि जैसे उसे बुरा लगा है, ऐसा विचार किया Tcherviakoff ने। Glancing at the general suspiciously, यानी कि उसने देखते हुए जनरल को थोड़े शंकालु दृष्टि से उसे देखा और उसके मन में ये विचार आया कि उसके आंखों से ऐसा समझ में आ रहा था कि जैसे उसे जो है उसकी आंखों में मेरे प्रति दुर्भावना नजर आ रही थी। He won't even speak, वह कुछ बोलना भी नहीं, मतलब उससे बात भी नहीं करना चाहता था। ही वॉन्ट, उसने अच्छे से बात भी नहीं करी। And I must explain that I didn't mean it, मुझे उसे हर हाल में ये चीज़ समझानी पड़ेगी कि मेरा ऐसा कोई भी मतलब नहीं था। That sneezing is a law of nature, ये तो प्रकृति का नियम है, छींकना तो प्रकृति का ही नियम है, ये एक प्राकृतिक चीज़ है, क्योंकि वास्तविकता में एक को हर कोई, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, वो है स्वाभाविक है कि वह छींकता है। Or else he might think I was spitting, और कहीं वो ऐसा ना सोचे कि मैंने उस पर कहीं जानकर थूक दिया है। If he doesn't think so now he will later, अगर वह अभी ऐसा नहीं भी सोच रहा तो हो सकता है बाद में वो ऐसा विचार करे, क्योंकि उसकी आंखों में मुझे दुर्भावना नज़र आ रही थी, जिससे मुझे ऐसा लगता है कि वो अभी भला ही मेरे लिए अच्छा नहीं, अ, सोच रहा है, परंतु बाद में वो मेरे लिए ज़रूर सोचेगा कि ये कितना मूर्ख व्यक्ति है जिसने उसके ऊपर छींक दिया। तो ऐसा विचार जो है Tcherviakoff के मन में आने लगा। On reaching home, Tcherviakoff told his wife about the incident and she was alarmed at first, but when she learned that Brizjaloff was not her husband's chief, she felt reassured. यानी कि जब वह घर पहुंचता है तो घर पहुंच के Tcherviakoff अपनी पत्नी को सारी घटना के बारे में बताते हैं। एंड, उम, सबसे पहले तो उनकी पत्नी थोड़ा सा घबरा जाती है, सचेत हो जाती है कि अरे क्या कैसे हो गया। बट व्हेन शी लर्न, जब उसे ये ज्ञात होता है उनकी पत्नी को कि जन, जो जनरल Brizjaloff हैं वो उनके हस्बैंड के कोई चीफ या मुखिया या अधिकारी नहीं है, तो वो थोड़ी सी आश्वस्त हो जाती है। Still you must go and apologise, यानी कि अभी वह फिर भी ऐसा कहती है कि तुम्हें हर हाल में जाना चाहिए और उनसे क्षमा मांगनी चाहिए। She said, ऐसा उनकी पत्नी, अ, Tcherviakoff को कहती है। He might think you don't know how to behave in society, यदि आप उनके पास नहीं जाएंगे और माफ़ी नहीं मांगेंगे तो वह ये सोचेंगे कि आपको समाज में किस प्रकार से रहना चाहिए, बिहेव करना चाहिए, इसका आपको कोई भी अनुभव नहीं है और वह आपके लिए गलत सोचेंगे, इसीलिए आपको हर हाल में उनसे, उनके पास जाकर अपोलोजाइज करना चाहिए, यानी कि उनसे माफ़ी मांग लेना चाहिए, ऐसा उनकी पत्नी उन्हें कहती है। That's just it. And said Tcherviakoff, I have, I have apologized, but he acted so curiously. यानी कि वह बोलते हैं कि हाँ ऐसा तो मैंने किया। Tcherviakoff बताते हैं कि मैंने ऐसा किया, मैंने कई बार माफ़ी भी मांगी, उनसे क्षमा मांगी, परंतु उन्होंने मेरे साथ बिल्कुल एक अनजाना सा व्य-, व्यवहार किया, एकदम अजीब सा व्यवहार किया, उन्होंने मेरे साथ अच्छे से ब-, बात भी नहीं करी। And he didn't, he didn't say anything sensible, और मुझसे वह कुछ भी एक, अ, समझदारी से जैसे बात करना चाहिए वह वैसे बात नहीं कर रहे थे। But then there was no time for conversation, और ये भी है कि उस समय बात करने का भी कोई स-, उचित समय नहीं था, क्योंकि वह नृत्यांगना, अ, गृह में नाटिकाओं को देख रहे थे और वे नाटक देखने में इतना ज़्यादा, अ, वहाँ opera house में मग्न थे कि उन, वह ज़्यादा बात नहीं करते।
द फॉलोइंग डे, अगले दिन क्या होता है, the following day Tcherviakoff shaved, वह अपनी शेविंग यानी कि अपने जो दाढ़ी के बाल होते हैं उनको शेव्ड करता है। वॉर हिज न्यू यूनिफॉर्म, और अपनी नई जो यूनिफॉर्म होती है उसे वह पहनता है। And went to Brizjaloff's office to explain things to him, वह Brizjaloff के कार्यालय में पहुँच जाता है, उनको सारी चीज़ों को फिर से बताने के लिए वह उसके कार्यालय में पहुँच जाते हैं। In the general's reception room, जहाँ पे उनका जो, जो नए जो आगंतुक होते हैं उनका जो कक्ष होता है, जो फर्स्ट रूम होता है, रिसेप्शन रूम, वहाँ पे वह पहुँचता है जनरल्स के रिसेप्शन रूम में। There was a large crowd of the petitioners, वहाँ पे बहुत सारे याचिकाकर्ता कर्ताओं की भीड़ वहाँ पर लगी होती है, जो निवेदन करता होते हैं उनकी भीड़ लगी हुई रहती है। Sitting at a large table in the centre of the room was the general, एक बड़े से कमरे में बड़े सी टेबल के सेंटर में वो जनरल Brizjaloff बैठे रहते हैं और चारों तरफ जो है भीड़ लगी रहती है पिटिशनर्स की। Who had already begun his reception, वो है अपना रिसेप्शन यानी कि जो उनका उन लोगों से पूछताछ करना रहता है वो अपने रिसेप्शन रूम में बैठ के वो शुरू कर चुके होते हैं। आफ्टर ही हैड इंटेरोगेटेड, काफ़ी प्रश्नों को पूछने के बाद सेवरल ऑफ द पिटिशनर, मतलब वन बाय वन वो एक पिटिशनर्स को से बात करते थे, उनसे कुछ क्वेश्चंस करते थे, तो ये कार्य उन्होंने शुरू कर दिया था। वो सेंटर ऑफ द टेबल में बैठे हुए थे, सारे पिटिशनर्स उनको क्राउड यानी भीड़ बनाकर बैठे हुए थे और वह वन बाय वन उनको इंटेरोगेटेड यानी कि उनसे प्रश्न पूछ रहे जा रहे थे, कई प्रश्न पूछ रहे थे उन याचिकाकर्ताओं से। The general raised his eyes to Tcherviakoff. अब जनरल की जो आँखें होती हैं वो अपनी आँखों को उठाते हैं और उनकी नज़र जो है उठकर सीधे किस पर पड़ती है, Tcherviakoff के ऊपर उनकी नज़र अब पड़ती है कि Tcherviakoff बैठे हुए हैं। Yesterday at the opera house if you remember your excellency, अब फिर से यहाँ पर Tcherviakoff बोलते हैं कि कल opera house में, बीते कल में opera house में आपको शायद याद होगा, योर एक्सीलेंसी महानुभाव, द लिटिल ऑफिशियल बिगिन, यानी कि वे शुरू हो जाते हैं कहना, आई स्नीज्ड, कि मैंने छींका था, and accidentally spattered on you, और मैंने दुर्घटनावश यानी गलतीवश ऐसा हुआ कि मैंने आप पर छींका और छींकने से जो छींटे थे वो आप पर आ गए थे। मैंने मतलब कि मैंने आप पर छींका था, जो मैंने गलत किया, ये ऐसा मैंने कल किया। वह सारी घटनाओं को जनरल Brizjaloff के सामने दोहराते हैं। एक्सक्यूज़ मी, यानी कि वह उनसे क्षमा मांगते हैं कि मुझे माफ़ कर दीजिए, मैंने गलतीवश आप पर कल जो है छींक दिया था। You are talking about the same thing again, what nonsense, what can I do for you. अरे तुम फिर से उसी बात को दोहरा रहे हो, क्या मूर्खता है। What can I do for you, क्या कर सकता हूँ मैं तुम्हारे लिए। Tcherviakoff टर्न पेल, इतने में जो Tcherviakoff है वो बहुत तरी-, तरीके से जो उसका चेहरा है पूरा मुरझा जाता है, वह एकदम से शांत पड़ जाता है। He won't speak to me, even वह He won't speak to me, वह कुछ बोलता भी नहीं है। He won't speak to me, he said to himself, वह अपने आप से कहता, he said to himself कि वह कुछ भी बात नहीं करना चाहता। That means he is angry, यानी कि जब वह मुझसे, जनरल मुझसे अच्छे से बात नहीं कर रहा, इसका मतलब तो यही है कि वह मुझसे अभी भी क्रोधित है, क्योंकि वो बार बार कहता है कि तुम वही बात रिपीट कर रहे हो, क्या मूर्खता है, क्यों उस बात के पीछे पड़े हो। तो जब इस तरह से वह बिहेव कर रहा है जनरल, तो इसका साधारण सा अर्थ ये निकल रहा है कि वह अभी भी मुझसे नाराज़ है। I must explain the whole things to whole thing to him, मुझे उसको फिर से पूरी चीज़ों को समझाना पड़ेगा। ऐसा Tcherviakoff अपने अंदर विचार करते हैं, शांत रह के कि ये मुझसे बात नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि इन्हें बहुत ही ज़्यादा जो है गुस्सा है, ये मुझसे क्रोधित हैं और ये मुझसे इस कारण से बात नहीं कर रहे हैं, मुझे इनको फिर से पुनः हर चीज़ को समझाना पड़ेगा। When the general had finished his interview with the last petitioners and was leaving, and was leaving, मतलब कि जब अंत होने वाला रहता है, when the, uh, general had finished his interview, जब उनका इंटरव्यू का अंत यानी कि एंडिंग होने वाला रहता है और उनका जो लास्ट पिटिशनर रहता है वो बैठे बैठे रहता है, उसका, uh, क्वेश्चनिंग होने वाली रहती है, एंड वॉज लीविंग, वो जाने ही वाला रहता है। Tcherviakoff, uh, stepped up to him and murmured, वह वहाँ पे उसके आगे पहुँचता है, Tcherviakoff अगेन पहुँचता है और फिर धीरे से वह बड़बड़ाता है, योर एक्सीलेंसी, हे महानुभाव, if I dare to trouble you, यदि मैंने हिम्मत भी करी हो आपको परेशान करने की, it is only I can assure you, मैं सिर्फ आपको यही आश्वस्त कर सकता हूँ, from a feeling of repentance की मतलब कि मुझे बहुत ही पश्चाताप का एहसास है, मुझे बहुत ही पश्चाताप हो रहा है। I did not sneeze on purpose, मैंने आप पर किसी भी उद्देश्य को लेकर नहीं छींका था। Your excellency, your excellency must know that, हे महानुभाव आपको तो ये जानना ही चाहिए कि मैंने किसी दुर्घटनावश आप पर नहीं छींका, किसी उद्देश्य को लेकर मैंने आप पर नहीं छींका। The general made a fearful face and waved his hand in despair. अब इतने में वो जो जनरल Brizjaloff रहता है वो इतना ज़्यादा आग बबूला हो जाता है, इतना ज़्यादा फियरफुल यानी गुस्से में भर जाता है, फियरफुल, उसका चेहरा बिल्कुल क्रोधित हो जाता है, and waved his hand in despair, यानी कि वह डिस्पेयर यानी होता है निराशा से, और यहाँ पे इसका अर्थ निकल रहा है मतलब बहुत ही बुरे भाव से वह एक अपने हाथों को एकदम से उठाता है, वेव्ड हिज हैंड। फिर उसके बाद आगे देखते हैं कि क्या होता है। You are simply joking sir.
यानी कि तुम मजाक बना के रखा है क्या? क्या आपने इसको मजाक समझ रखा है? He said disappearing behind the door. He said, ऐसा वह कहता है और दरवाजे से अंदर चला जाता है, यानी कि अंदर चला जाता है, डिसअपियरिंग बिहाइंड द डोर, यानी कि उससे वह पीछे दरवाजे से वो चला जाता है, डिसअपियरिंग हो जाता है, ऐसा कहते हुए कि मजाक समझ में रखा है। अब he says I am joking. अब ये लाइन बोल फिर से विचार कर रहा है Tcherviakoff, ये सोचता है कि अरे उन्होंने कहा कि मैं मजाक कर रहा हूँ, but there is no joke about this at all, लेकिन यहाँ तो कोई मजाक का कोई प्रश्न ही नहीं है। देयर इज नो जोक, यहाँ तो कोई मजाक नहीं है, अबाउट दिस एट ऑल, इसमें तो कुछ भी मजाक है ही नहीं। He is general and he can't understand what a common man like me is going is going through. यानी कि वो तो जनरल है, वो ये नहीं समझ सकते कि हमारे जैसा एक साधारण आदमी, मेरे जैसा एक साधारण आदमी क्या आ, किस से गुजर रहा है, वो ये नहीं समझ सकते। I am not going to beg that man's pardon again. अब मैं इस व्यक्ति से दोबारा क्षमा मांगने, माफ़ी मांगने अब मैं नहीं जाऊंगा। I will write him a letter, मैं उन्हें पत्र लिखूंगा। But I will not come here again, लेकिन मैं पुनः इस स्थान पर उनसे माफ़ी मांगने के लिए अब मैं नहीं आऊँगा। Tcherviakoff could not stop thinking about the incident as he walked homewards, यानी कि वह इस Tcherviakoff इस अपने कदमों को नहीं रोकते हैं, could not stop, वे नहीं रुकते हैं और ये सोचते, क्या सोचते रहते, लगातार सोचते रहते, थिंकिंग अबाउट उसी घटना के बारे में विचार करते करते ही वॉक्ड होमवर्ड्स, यानी अपने घर की तरफ वो चल देते हैं। He did not write that letter to the general, जो पत्र वह लिखने के लिए बोल विचार करके गए थे वहाँ अपने घर की, वह पुनः अब लेटर लिखेंगे और यहाँ नहीं आएंगे, परंतु वो नहीं लिखते। ही थॉट एंड थॉट, वह सोचते हैं, विचार पे विचार, विचार पे विचार कर कर के वो परेशान हो जाते हैं। But could not think of anything to write, लेकिन कुछ भी क्या लिखना है, पत्र तो लिखना है पर क्या लिखना है ये अब तक नहीं सोच पाते हैं। He decided to go back to the general the following day and explain everything in person. In person मतलब कि वह फिर से निर्णय ये लिया जाता है कि वह पुनः जनरल के पास जाएगा अगले दिन और फिर से सारी घटना को समझाएगा, उनको बहुत अच्छे से बताएगा। I came yesterday and troubled your excellency, he murmured as he faced the general. अब वे फिर अगले दिन पहुंचते हैं कि मैं कल आपके पास आया था, हे महानुभाव, मैं आपके पास आया था। He murmured as he faced the general, जैसे वो उनको देखते हुए जनरल की तरफ झुकते हुए उसकी तरफ बताते हैं कि भाई मैं कल आया था और ऐसा ऐसा हुआ, वही सारी घटना को बताते हैं। But not with the idea of joking, लेकिन मेरा कोई इरादा मजाक का नहीं था। एज योर एक्सीलेंसी रिमार्क्ड, जैसे कि आप जानते हैं हे महानुभाव, आपने ये देखा होगा। I wanted to ask for your forgiveness, मैं तो आपसे माफ़ी मांगना चाहता था। बिकॉज व्हेन आई स्नीज, क्योंकि जब मैंने छींका था, I did not dream of joking, मैंने तो ऐसा स्वप्न में भी नहीं सोचा था कि मैं आपको छींकूंगा।
How could I dare do such a thing, मैं ऐसा कैसे हिम्मत कर सकता हूँ, कैसे मेरी हिम्मत हो सकती है ऐसे करने की। To joke would be to show no respect for persons, और किसी भी व्यक्ति के लिए कोई मजाक, ये कोई आदर का तो विषय नहीं होता, कोई सम्मान का तो विषय होता नहीं है। Get out roared the general. यहाँ पे रॉड का मतलब होता है दहाड़ते हुए, या दहाड़ना कहने का मतलब है बहुत ही तेज आवाज़ में, अच्छी गरजती हुई आवाज़ में जनरल ने उसे बोल दिया गेट आउट, यानी कि तुम चले जाओ। Suddenly quaking the quaking and growing red in the face, यानी कि उनके जो चेहरा था वो एकदम गुस्से से कांप रहा था, गुस्से से भर एकदम लाल हो चुका था। And what whispered Tcherviakoff, he was horrified to see the general so angry. और व्हाट, क्या, विस्पर्ड Tcherviakoff, वह धीरे धीरे शब्दों में ऐसा बोलता है। He was horrified to see the general, और जनरल को देखकर, इतना आग बबू-, बबूला होते हुए देखकर वो बहुत ज़्यादा घबरा जाता है। He was horrified. Something seem to break inside Tcherviakoff, ऐसा लगता है कि कुछ उसके अंदर से टूट गया। टूट गया मतलब कि वह Tcherviakoff अंदर से बहुत ज़्यादा बिखर गया। He sta-, he stumbled, uh, through the door and out into the street. वह दरवाजे को लगाते हुए, अ, नीचे निकलता है, दरवाजे से नीचे पहुंचता है। And out into the street, और गली पर जहां जो सड़कें हैं जाने वाली वहां पर पहुंच जाता है। वहां पे अपने कदमों को रखते हुए वहां पहुंचता है। He could not see और हियर अ थिंग, उसे ना तो कुछ सुनाई दे रहा था, ना वो कुछ देख पा रहा था, ना कुछ उसे सुनाई दे रहा था, ना दिखाई दे रहा था। And he crawled along to along the pavement, pavement यानी उस रास्ते से होते हुए, क्रॉल्ड यानी कि धीरे धीरे लड़खड़ाते हुए वह उस पेवमेंट यानी जो, अ, रास्ता है वहाँ पे वह पहुँचता है। और he walked home, uh, mechanically and when he reached there, और एक, अ, अ, अजीब से तरीके से लड़खड़ाते हुए जब वह वहाँ पर, अ, अपने घर पर पहुँचता है, when he reached there he lay down on a sofa without taking off his uniform and died. वह सीधा जाके अचेत अवस्था में अपने घर के सोफे पर अपने बिना यूनिफॉर्म को उतारे हुए मूर्छित अवस्था में एकदम गिर जाता है और उसी समय वह उसकी मृत्यु हो जाती है। सोफे में गिरते ही साथ वह अपने यूनिफॉर्म तक को नहीं उतारता है, वो जाकर अपने सोफे पर सीधा जाके, अ, जैसे ही वो गिरता है उसी समय उसकी जो है मृत्यु हो जाती है। तो मतलब वह वहाँ जाता है और वहाँ ले डाउन यानी कि लेट जाता है अपने सोफे में और उसी समय उसके प्राण जो है निकल जाते हैं।
तो ये जो स्टोरी थी, ये स्टोरी आपने इसमें जानी कि ये the whole story is all about the incident of sneezing someone to someone, यानी कि किसी ने किसी पर छींक दिया और उस वजह से ये पूरी घटना जो है बनती चली गई, बनती चली गई। और जिसने छींका, जिसका नाम था इवान Tcherviakoff, वो इतना ज़्यादा चिंतित, हैरान, परेशान हो गया कि अंततः उसने कई बार प्रयास किया और बार-बार यही पाया कि सामने वाले को मेरी इस घटना बहुत ज़्यादा बुरी लगी है और उसने काफ़ी प्रयास किया और जब उसे अंततः बहुत ज़्यादा बुरी फटकार मिल गई, डांट मिल गई और उसने नहीं ऐसा लगा कि मुझे माफ़ी नहीं मिली है, तो इस वजह से वह लड़खड़ाते हुए जैसे तैसे अपने घर को पहुंचता है और सीधा जाके सोफे में वह लेट जाता है और लेटते ही साथ जो है उसके प्राण निकल जाते हैं, क्योंकि वो दहशत और टेंशन और बहुत ज़्यादा ख़राब स्थिति में हो चुका था। उसके दिमाग में टेंशन जो थी वो इस चीज़ की थी कि उसने जो है क्या किया है, उसने गलती करी है और उसकी माफ़ी ना मिलने के कारण ही इसी दहशत में उसके जो है प्राण निकल जाते हैं। तो so the whole story is all about the sneeze. तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानी बहुत अच्छे से समझ में आई होगी और इसके बाद हम इसके जब क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस करेंगे तो मैं इसके, इससे रिलेटेड और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस पे चर्चा करूँगी, प्लस इसके क्या इसमें जो Tcherviakoff था वो किस प्रकार के व्यक्ति थी, क्योंकि कुछ क्वेश्चंस इसमें से डेफिनेटली बनते हैं, तो बच्चों उस पर हम नेक्स्ट video में चर्चा करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने इस स्टोरी को बहुत अच्छे से सुना होगा, समझा होगा और आपको पसंद आई होगी। और अब तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट video में हम चर्चा करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स के लिए। तब तक के लिए थैंक यू।